नीट और जेई वाले बच्चों को तो भगवान ने खुद ने इम्यूनिटी का जो एक इंजेक्शन लगा के भेजा है कि आपको कोरोना वायरस नहीं होगा, आपको रोटा वायरस कुछ नहीं होगा, आपको पूरा इम्यून करके भेज रहे हैं हम लोग, क्योंकि आपको जो है 2020 में जो एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा। क्योंकि यार एक एक करके हम लोग देख रहे हैं कि सारी एंट्रेंस एग्जाम जितनी भी थी वो सारी पोस्टपोन हो चुकी है। अभी आप देख रहे हो कल की न्यूज़ आई है कि I C M R I C M R जो रिसर्च का जो इंस्टीट्यूट है और वहाँ पर जो है JRF की फेलोशिप मिलती है पढ़ने के लिए, वो लोग पैसे देते हैं और आपको वहाँ पर रिसर्च वगैरह करना पड़ता है। तो उसके लिए जो बहुत बड़ी एंट्रेंस एग्जाम होती है और ये भी पोस्टपोन हो चुकी है। अब आपको मैं बता रहा हूँ कि लास्ट के दो वीक में सबसे बड़ी बड़ी एंट्रेंस एग्जाम जितनी भी थी ज़्यादातर एग्जाम्स पोस्टपोन हो चुकी है। मैं आपको बताऊँ MHTCET से लेकर के आपका यूपीएससी तक सब पोस्टपोन हो चुका है। पर यार नीट और जेई वाले बच्चों तक अभी तक कोई भी न्यूज़ नहीं आई है। जबकि अगर जितने भी ट्रेंड चले ट्विटर पे, मैं आपको बता दूं नीट और जेई को लेकर के चले, postpone JEE, postpone NEET, health over exams और नो एग्जाम्स इन कोविड। और कल एक ट्रेंड चला था वो भी ट्रेंडिंग में आ गया था। अब आप बताइए इतनी ज़्यादा पावर है। अब पर देखिए लीजिए अभी तक कोई भी कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया। मैं तो अभी तक शॉक हूँ। और देखिए अभी जो ये न्यूज़ आई है ICMR की जो न्यूज़ आई है एक्चुअल में इसमें क्या लिखा हुआ है कि पोस्टपोन करा गया है और फिर अभी बात करेंगे स्टेट अथॉरिटीज़ और जो सेंट्रल अथॉरिटीज़ है वो एक दूसरे से बात करके डिसाइड करेंगे कि नेक्स्ट डेट कब डिसाइड करना है। मतलब कि अभी पोस्टपोन करा है एक ऐसी डेट पे जो अभी इनको भी नहीं पता, गवर्नमेंट को भी नहीं पता। तो यार ये सब स्टेप करे जा रहे हैं दूसरे एग्जाम्स के लिए। जो लोग बच्चे एक्चुअली प्रोटेस्ट भी नहीं कर रहे उनको पता भी नहीं है, पर एक्चुअल में जिनको पोस्टपोन करना चाहिए, जो लोग अभी टेंशन में है, मेंटल स्ट्रेस में है, उनके उनके तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा, उनको इग्नोर कर रहे हैं। तो मतलब ये डेमोक्रेसी में क्या हो रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा। खैर वो सब तो पॉलिटिकल बात है, मैं वो नहीं करना चाहता हूँ। पर बेसिकली क्या है अभी सिचुएशन, सिचुएशन यही है कि अभी तक नीट और जेई पोस्टपोन नहीं हुआ है। अगर आपको कोई भी न्यूज़ आर्टिकल में ऐसा लिखा मिलता है नीट और जेई पोस्टपोन, एक तो न्यूज़ आर्टिकल पढ़ना बंद कर दीजिए, क्योंकि देखिए हर दूसरे न्यूज़ आर्टिकल में कुछ नया लिखा होता है। एक में लिखा होता है नीट कैंसिल, दूसरे में लिखा होता है Neet Postpone, तीसरे में लिखा होता है भैया नीट तो होने नहीं वाला, नीट तो कोई एग्जाम ही नहीं है। अरे भाई मतलब कुछ भी लिख रहे हो। Times of India को आप उठा के देख लीजिए, कभी लिखते सेफ्टी इंपॉर्टेंट है, कभी लिखते नीट एग्जाम होगा नहीं होगा। वह मतलब कोई भी ट्रस्टेड न्यूज़ आर्टिकल नहीं है, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए अभी आप न्यूज़ आर्टिकल पे वो मत करिए, ट्रस्ट मत करिए। पर अभी आपको क्या करना है कि अभी सिर्फ आप वेट कर सकते हैं, क्योंकि देखिए एक एक करके सारी एंट्रेंस एग्जाम जून और जुलाई में जितनी एंट्रेंस एग्जाम होनी थी सारी की सारी पोस्टपोन हो चुकी है। एक भी ऐसी बड़ी एंट्रेंस एग्जाम नहीं है सिवाय जो पीजी की एग्जाम्स हुई थी, एम्स पीजी की जो एग्जाम्स हुई थी वो शायद हो गई थी, पर बाकी जितनी भी एग्जाम्स है सारी की सारी पोस्टपोन करी गई है। तो इसी के कारण हमें होप है कि शायद हमारे HRD MINISTER कभी जागेंगे और कभी उनको टाइम मिलेगा कविता लिखने से, और फिर वो देखेंगे कि यार तीन चार बार ट्रेंड हो गया, तो फिर शायद उनको पता चलेगा कि क्या स्ट्रेस होता है। और जो डिप्रेशन पे अभी उन्होंने पोस्ट लिखा था डिप्रेशन पे, और उन्होंने लिखा how to compete with depression, मैं तो शॉक हो गया। मैंने बोला इनकी वजह से इतने बच्चे डिप्रेशन में जा रहे हैं और ये खुद पोस्ट लिख रहे हैं how to compete with depression. खैर छोड़िए वो सब, मैं आपको सारे अपडेट दूंगा एक एक कर करके अगर कोई भी अपडेट आता है तो। तो इसी तरह से यार ट्वीट करते रहिए, एक एक दो दो ट्वीट करेंगे तो शायद कुछ हो जाए। पर देखिए ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करिए, क्योंकि देख लीजिए जितनी भी एग्जाम्स है वो अपना पोस्टपोन हो रही है, इसमें कोई बच्चों का कंट्रीब्यूशन नहीं है। जितनी एग्जाम्स जो गवर्नमेंट को लग रहा है वो पोस्टपोन कर रही है, और इसमें अगर आप ट्वीट करते हैं नहीं करते उससे भी शायद मुझे नहीं पता क्या फ़र्क पड़ता है, पर शायद एक ट्रेंड में आता है तो पूरे देश को दिखता है कि यार इन बच्चों को कोई दिक्कत है। तो इसलिए आप अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दे दीजिए और फिर अपना पढ़ाई वढ़ाई करिए, ठीक है। Thank you very much ये वीडियो देखने के लिए यार।